नमस्कार स्वागत आपका बिंटू की नजर में आज हम जानेंगे राजिस्तान के बजट को लेकर राजिस्तान में विधान सवा में जो आम बजट पेश हुआ है अशोक गहलोद दौारा उसको लेकर आज हम जानेंगे कुछ हमारे साथ में मीडिया के विध्यारती हैं तमाम एक्सपर्ट हैं उनसे हम आज राए लेंगे कि आम बजट में किस विवाग को या किस डिपार्टमेंट को क्या-क्या दिया गया है तो चलिए शुरू करते हैं तो आईए शुरू करते हैं हमारे साथ में मीडिया के विद्यारती हैं रजज़ जैन जी आज इन से जानेंगे कि पत्रकारिता में फाइनल एर की जो पड़ाई कर रहे हैं अब इनके साथ में आप सर आप मुझे ये बताईए जैसे कि कल जो परसोब विद्यान सवा में जो बजट पास हुआ है आम बजट जो दिया गया है मुख्यमंत्री दुआरा उसमें आपको कहां तो खामिया दिखती हैं और कहां एक ऐसी चीज निकल के आती है कि जो कि मूल बजट निकलता है उसमें कुछ ने कुछ परिवर्दन होते ही होते है और इस बार भी कुछ ऐसा ही है कई फैसले ऐसे हैं जो कि देखने पर ऐसा लगता है कि चुनावी वोटों के लिए ही फैसले लिए गए है जिसमें शामिल होता है 2004 से जो सरकारी कर्म चारी थे उनकी पैंचन फिर से चालू कर दे गई लेकिन अब आप ये सोचिए कि वो पैंचन कब चालू होगी क्या पता उस समय कॉंग्रेस के सरकार रहे भी या ना रहे तो उसका बुकतान दूसरी पार्टी को भी चुकाना पड़ सकता है लेकिन जहां पर चुनाओ आने वाले हैं उसके लिए पूरी तरीके से वोट बैंक बढ़ने वाला एक काम सिद्ध हुआ है क्योंकि जो सरकारी कर्म चारी वे पूरी तरीके से अब उसी तरफ जाएंगे क्योंकि उनको तो जो है पैंचन मिल गई इस चीज़ से और इसकी साहती कई ऐसी सारी चीजी भी है जो बहुत अच्छी है जैसे की сп अच्छा फैसला Newton की सरहनी पर ये कंडी चलोवा जो पुलीस चौकिया नहीं है इसके अलावा prosecution गोली जा रही है क्वली जाए इसके अलावा जो यान प्र साइबर पुलीस और शाइबर fasting भी हम उन्हें कह सकते हैं तो इसमें ऐसा है कि जो पहले पुलीस थाने थे या फिर पुलीस चौकिया थी उनको और बहतर किया जा सकता था क्योंकि हम आम लोगों से बात करते हैं मैं आम लोगों की बात कर रहा हूं जब उनसे बात करते हैं तो पता चलता है कि आज पुलीस को 20 बारे मिली है जिसमें उसे है नहर की बारे में तो कई सारीって चीज़े बहुत अच्छी है तो बहुत तो अच्छी है आप बता रहे जिससी आप मान लीज़े कि और ले आपकि यह मान सेकता है कि बहुत अच्छा बज़त शुBut लगता है कि 2000 नई इंग्लिस मीडियम स्कूल बनाना जोनियर स्कूलों को सीनियर स्कूलों में कनवर्ट करना यह कहीं न कहीं ऐसे लगता है कि यह पॉसिबल थोड़ा बहुत डिफिकल्ट काम है बजट में तो पेस कर दिया गया लेकिन हाकिकत में इसको एक अलग नया रूप देने के लिए कहीं न कहीं सरकार को बहुत ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ेगी क्योंकि सारी को सीनियर स्कूलों में कनवर्ट करना एक बहुत ही बड़ा प्रोसेस है उसको लेकर क्या कहेंगे जी सर देखिए जजजा कि 2021 में जो बजट आया था पेपरलेस बजट आया था उसमें 30 महिला कॉलेज खूलने की बात हुई थी और वो अभी प्रोसेसिंग में है और इसके साथ ही इस बार वाले बजट में जो है नई स्कूल खूलने की बात हुई है तो इस सेम मेरे वही उपिनिन्स है इस चीज़ को लेकर भी जैसा कि मैंने थानों के बारे में कहा कि जो चीज़े वरतमार में चल रही है पहले हम उसे सुधार है उसके बाद कोई नई रणनीती बनाए तो बहतर है क्योंकि पहले वाले ही जो मारे विद्याले है वो पिछड़ते जा रहे हैं दिल्ली की तरज पर जो उन्हें इंग्लिश मीडियम स्कूल डिजिटल स्कूल ख अच्छा खासा जानते हैं क्योंकि आप पत्तिकारिता चेटर से जुड़े वेक्ति हैं तो मैं आप से जानना चाहूंगा जिस प्रकार से जैपूर में आप रहते हैं मैट्रों को बढ़ाने की बात कही गई है बजट में उसको लेकर आपके क्या राय है कि मैट्रों को जिस सबस्क्राइब 9 20 किलोमेटर कर दिया गया लेकिन जीज़वत वाली जगहें तो कई छ छलन नहीं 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 है दो कमसे कॉप तो पहुंच पहूंचए वहां पर यह हैं तो इना कहना यह है कि मैट्रों को वहां तक पहुचाया जाये जहां पर सरकारी वाहन यानी मीनी बस और कोई भी टैम्पू वगेरा की विवस्ता नहीं की जाती है जो कि एक राज्ये पत होते हैं जिन पर किसी अड्ये वाहन का आवागमन नहीं निशेद होता है उन जगों पर मैट्रों को लाया जाए इनका कहना ये है आप साथी साथी ये बताइए कि विदान सबा में जो शड़कों के लिए 10 करोड रुपए दिये गए हैं पर विदान सबा को उसको लेकर आपका क्या कहना है कि वो रुपए हाकिकत में उनके काम आएंगे या फिर आपके हिसाब से उनको बस एक कागजी कारवाई के तोर पर रखा जाएगा उनको एक कागजी कारवाई के तोर पे रखा जाता है जैसे कि हम किसी भी शेतर में जाते हैं या कहीं भी आसपास केरी में जाते हैं तो वार रोड को कोई निर्माण नहीं होता है टूटी-फूटी रोड ही मिलती है लेकिन वो जो बजट दिया जाता है जाता है वो सिरिफ चागजी कारवाई में रह जाता है या विदान सभाकिय की राशी दी जाती है जैसे कि इंसे कहना था कि आहम बजट है उसको ध्यान से आप भी पढ़िए और आप भी पता लगाईए कि इसमें क्या खामिया हैं और क्या आपको लाब मिल शकते हैं क्योंकि अपनी जनता को जब तक किसी नई यौजना या किसी बजट के बारे में नहीं पता लगेगा तब तक आप भी उसका लाब नहीं प्राप्त कर सकते हैं इसलिए जनता को जागरुक बनो और अपने बजट को पढ़िए और हर रियोजना का एक अलग से एक डैमो तैयार कीजिए और आप भी उसके खामयासुदारिए बागी बिंटू की नजर पर जुड़े रहे हैं क्योंकि यहां खबरों का सिलसला कभी नहीं थमता धन्यवाद